गुड मॉर्निंग बच्चों। जैसे कि हमने पिछले हमारे जो लेसन वीडियो में लेसन पढ़ रहे थे Tom Sawyer, उसका हमने फर्स्ट और सेकंड पार्ट में लगभग चार पैरा तक कंप्लीट किया है। पांच का भी कुछ पोर्शंस हमने पढ़े थे। तो आज के वीडियो में हम lesson 1 का जो हमारा Tom Sawyer है उसका आगे का भाग पढ़ेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जैसा हम पढ़ रहे थे कि अभी तक मौसी ने Tom को दंड दिया है दीवार को पेंट करने का, और Tom को किस तरह से वो अपने दोस्तों को अब बेवकूफ़ बनाएगा, उन्हें बेवकूफ़ बना के कैसे अपने दंड से वो बचता है। और फर्स्ट उसका दोस्त है जो बेन रोजर्स गली में आ गया है, वो उसे कैसे बताता है कि वो काम नहीं कर रहा है बल्कि वो आनंद ले रहा है। और आगे के पैरे में वो वाकई अपने दोस्तों से अपना पूरा जो दंड उसे मिला है, पनिशमेंट मिला है, वो काम जो उसे अपने दोस्तों से करवाएगा। उस काम करने के बावजूद वो उन्हें कुछ देता नहीं, बल्कि अपने दोस्तों से उनके बहुत सारे उनके फेवरेट चीज़ हैं वो लेता है। तो और आगे हमारा जो पैरा है उसमें दूसरी स्टोरी चलेगी। और इस दूसरे पैरे में लगभग छठा जो हमारा पैरा है उसमें Tom बीमार हो गया है और मौसी किस तरह से उसका घरेलू इलाज करती है और Tom ठीक नहीं होता। और एक दिन मौसी एक घटना घटती है जो बहुत ही रोचक है, हम कहानी पढ़ेंगे तो बताएंगे तो मज़ा आएगा। और I hope आपको बहुत ही ईजिली वे में हम समझा पा रहे हैं। और आप प्लीज़ कमेंट करिए हम कैसा बता रहे हैं आपको, अगर कहीं भी डाउट है तो। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। चलिए हम लेसन 5 का फॉर अ टाइम से स्टार्ट करते हैं। For a time Ben stood there watching Tom. कुछ क्षण के लिए बेन वहीं खड़ा होकर Tom को देख रहा था। Tom paid no attention to him. Tom ने उस पर अर्थात बेन पर कोई ध्यान नहीं दिया। All his attention was given to his work. उसका पूरा ध्यान उसके काम पर दिया गया था। एट लास्ट बेन सेड, अंत में बेन ने कहा, let me whitewash a little, मुझे थोड़ी देर सफ़ेदी करने दो। ओह नो बेन, अरे नहीं Ben, I am going to make this fence look fine. मैं इस चार दीवारी को सुंदर दिखने में सुंदर बनाने जा रहा हूँ। I I have promised aunty Polly, मैंने मौसी पॉली से वादा किया है। बिसाइड्स इट्स इंटरेस्टिंग, इसके अतिरिक्त यह बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही रोचक है। Let me do just a little, begged Ben. Ben विनती कर रहा है Tom से कि मुझे प्लीज़ थोड़ी देर, मुझे थोड़ी देर करने दो। Let me do just a little, मुझे केवल थोड़ी देर करने दो। बेग्ड बेन, बेन ने विनती की।
नो, नहीं, I am sorry Ben, मुझे माफ़ कर दो बेन, बट आई कांट, लेकिन मैं तुम्हें नहीं दे सकता हूँ। Aunty said that I must do it self, it myself. मौसी ने मुझे कहा है कि मैं अवश्य इसे स्वयं करूँ। इफ़ यू डू इट, यदि तुम इसे करते हो तो you will make a mistake, तुम कोई गलती करोगे। You will spoil everything, और तुम सब कुछ बर्बाद कर दोगे या ख़राब कर दोगे। It's look so nice now, यह अभी बहुत सुंदर दिख रहा है। I shall not make a mistake, मैं कोई गलती नहीं करूँगा। I will be be careful, मैं सावधान रहूँगा। You can have my apple if you let me, यदि तुम, तुम मुझे करने देते हो, यहाँ से देखेंगे इफ़ यू लेट मी, यदि तुम मुझे करने देते हो तो मैं तुम्हें अपना सेब दे सकता हूँ। Slowly and unwillingly Tom hand, handed the brush to Ben. धीरे से और अनविलिंगली, अनिच्छा से Tom ने बेन को ब्रश थमा दिया। Tom अनिच्छा से और धीरे से, slowly and unwillingly Tom handed the brush to Ben. धीरे और अनिच्छा से Tom ने बेन को ब्रश थमा दिया। Ben worked hard, बेन ने कठिन परिश्रम किया। He soon grew hot but he went on working. जल्द ही वह गर्म हो गया, अर्थात वो पसीने पसीने हो गया। बट माने लेकिन, ही वेंट ऑन वर्किंग, लेकिन उसने काम करना जारी रखा। Tom sat there, Tom वहीं बैठ गया। Watching and eating Ben's apple, watching माने देख रहा था, एंड ईटिंग बेन्स एप्पल, और से, बेन के सेब को खा रहा था। When Ben had done enough, जब बेन काफ़ी परिश्रम कर चुका था या थी अर्थात काफ़ी काम कर चुका था, तो अदर्स बॉयज केम अलोंग, तो दूसरे लड़के जो थे उसके साथी थे वो भी वहाँ आए। At first they laughed at Tom, पहले वे भी Tom पर हंसे, एज बेन हैड डन, जैसा कि बेन ने पहले किया था। But soon they were whitewashing the fence, लेकिन जल्द ही वे भी चार दीवारी को सफ़ेदी कर रहे थे। ऑफ कोर्स, वास्तव में, they had to pay Tom before he let them help him. वास्तव में they had to pay Tom, उन्हें Tom को कुछ पे करना पड़ा, पड़ा अर्थात चुकाना पड़ा या देना पड़ा, before he let them help him, उसके पहले कि वे उसकी सहायता अर्थात Tom की सहायता करते। They gave him their best things, वे उसे अर्थात Tom को अपनी बेस्ट माने सबसे अच्छी वस्तुएँ दिए। ट्वेल्व मार-, मार्बल्स, बारह कंचे, ए टीन सोल्डर, एक टीने का सिपाही, एक की, एक चाबी, ए डॉग्स कॉलर, एक कुत्ते के गले का पट्टा, the handle of a knife, एक चाकू की मुठिया, And four pieces of orange और चार संतरे के टुकड़े। Tom had an easy time और tom के लिए यह बहुत ही आसान समय था। He did not work but soon the fence had their coats three coats of white wash on it. He did not work लेकिन उसने कोई काम नहीं किया, लेकिन सून माने जल्द ही चार दीवारी पर सफ़ेदी के अर्थात चूना के तीन परत चढ़ गए थे। आई होप आपको समझ में आ गया। अब अगले वाले पार्ट में हम अगला पढ़ेंगे। अगले पैरे में हमारा, जैसा आप लोग देख रहे हैं, न्यू मेडिसिन फॉर tom, नया tom के लिए नया दवा। इसमें tom बीमार हो गया है और मौसी पॉली उसका इलाज करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। Tom was not feeling well. Tom अच्छा महसूस नहीं कर रहा था। He could not sleep as well as he used to. वो पहले जैसे सो भी नहीं सकता था जैसे कि वो पहले सोता था। He could not eat as much as he used to. वो पहले जितना खा भी नहीं सकता था जितना अधिक वो पहले खाता था। He did not want to run away from school. वह स्कूल से दौड़कर भी नहीं आना चाहता था। Sometimes he did not want to play. और कई बार वो खेलना भी नहीं चाहता था। जैसा आप सभी को पता है कि बच्चों को खेलना बहुत पसंद है, तो वही कह रहा है कि sometimes he did not want to play, कई बार वो खेलना भी नहीं चाहता था। He was troubled and sad. वो परेशान था और उदास था। The boy is ill. लड़का बीमार है। आंटी पॉली थॉट, मौसी पॉली सोची। I must give him some medicine. मुझे अवश्य उसे कुछ दवा देना चाहिए। Aunty Polly was fond of all kinds of medicine. मौसी पॉली सभी प्रकार के दवाओं की शौकीन थी, यानी दवा के बारे में जो जानकारी होता है उसकी शौकीन थी। She had a lot of books on this subject. और इस विषय पर अर्थात दवा के विषय पर उनके पास बहुत सारी ए लॉट ऑफ बुक्स यानी बहुत सारी पुस्तकें थी। Her newest idea was this. और उनका सबसे नया जो विचार था कि when a boy was ill, जब एक लड़का बीमार था होता हो तो he must bath in cold water every day. उसे अवश्य प्रत्येक दिन ठंडे पानी से स्नान करना चाहिए। And so every morning she made Tom stand outside in the yard. इसलिए प्रत्येक सुबह इसलिए प्रत्येक सुबह वह अर्थात मौसी जो है tom को यार्ड माने हमारा आँगन होता है, बाहर आँगन में खड़ा कर देती थी।
Then she threw ice cold water over him. उसके बाद वो बर्फ के समान ठंडे पानी उसके ऊपर फेंकती थी अर्थात डालती थी। आफ्टर दैट उसके बाद she wrapped him in a wet sheet. उसके बाद वह उसे एक गीले चादर में लपेट देती थी। And made made him lie in bed और उसे बेड पर सुला देती थी। Tom did not get better. Tom ठीक नहीं हो रहा था। He got worse. वो और भी ख़राब हो रहा था, अर्थात उसकी तबीयत और भी ज़्यादा ख़राब हो रही थी। Aunty Polly tried a new idea. मौसी पॉली ने एक नया विचार अपनाया। She threw hot water over him instead of cold. वह उसके ऊपर ठंडे पानी के बजाय गर्म पानी डालने लगी, यानी गर्म पानी से स्नान कराने लगी। That did not help Tom either. और इससे भी, अर्थात गर्म पानी से जो नहला रही थी, इसने भी Tom की कोई सहायता नहीं की। चलिए अगले पैरे में देखते हैं कि मौसी क्या दवा कर रही है। अब सातवें पैराग्राफ हम स्टार्ट करते हैं। At this time Aunty Polly heard about a new medicine. और इस समय मौसी पॉली एक नए दवा के बारे में सुनी थी। It was called a pain killer. इसे एक पेन माने दर्द होता है, किलर माने मारने वाला, अर्थात दर्द निवारक दवा कहते हैं। It had the taste of fire. इसका जो स्वाद है आग के समान था। आग के समान मतलब कड़वा था, अर्थात हम कहेंगे it had the taste of fire. इसका स्वाद बहुत कड़वा था। All the same Aunty Polly made Tom drink it three spoon after each meal. All the same और करा है इसी प्रकार आ, मौसी पॉली Tom को प्रत्येक भोजन के बाद, यानी दिन में तीन बार खाता है भोजन आदमी, तो तीनों बार खाना खाने के बाद थ्री स्पून फुल स्पून फुल तीन चम्मच भर के दवा पिलाती थी। अर्थात मौसी Tom को तीनों बार यानी प्रत्येक भोजन के बाद तीन चम्मच भर के वो कड़वी दवा पिलाती थी। Tom hated it. Tom इससे घृणा करता था। When his aunt was not looking, जब उसकी मौसी नहीं देखती थी, he quickly poured the medicine into a hole in the floor. वह जल्दी से फर्श में होल माने एक छेद था, उसमें वो जल्दी से पोर माने उड़ेल देता था, यानी डाल देता था। जब मौसी नहीं देखती थी तो वह जल्दी से दवा को फर्श में बने एक छेद में डाल देता था या उड़ेल देता था। Tom was busy doing this one day. Tom एक दिन यही करने में व्यस्त था, अर्थात दवा छेद में डाल रहा था। व्हेन एक when the cat came in, तभी एक बिल्ली अंदर आई। Tom poured some of the medicine into its mouth. Tom ने कुछ दवा उसके मुंह में डाल दिया।
एट वंस तुरंत It jumped high into air यह हवा में ऊंचाई पर उछली या कूदी। It started dancing on its back leg वह अपने पिछले पैरों पर नाचना शुरू की। It rushed about the room वह तेज़ी से कमरे से बाहर चली गई। Breaking everything in its path और अपने उसके रास्ते में जितने भी वस्तुएं या सामान पड़ रहे थे उनको तोड़ते हुए। At it ran about as if it were mad वह इस तरह से दौड़ रही थी मानो कि वह पागल हो गई थी। Tom laughed and laughed Tom हंसा और हंसा। It was a long times time since he had laughed so heartily यह बहुत लंबे समय के बाद लंबा समय था जब Tom बहुत ही हर्टली माने दिल से या खुश होकर हंस रहा था। Aunty Polly heard the noise and came rushing in मौसी पॉली ने यह आवाज़ सुना और दौड़ते हुए या तेज़ी से अंदर आई। What's the matter मामला क्या है? Tom could not speak for a laughing Tom हंसने के हंसने के कारण कुछ भी नहीं बोल सका। At last he pointed and said अंत में उसने इशारा किया और कहा Look at the cat बिल्ली की तरफ देखो। What's the matter with it उसके साथ तुमने क्या किया? You have been giving it the medicine क्या तुमने उसको आ, कुछ दवा दे दिया है? I don't know said Tom Tom ने कहा मैं नहीं जानता। स्टिल लाफिंग और फिर हंसने लगा। Aunty Polly saw the bottle of the painkiller the spoon and a saucer. मौसी पाली ने बॉटल ऑफ पेन किलर दर्द निवारक दवा की शीशी देखी द स्पून चम्मच देखा एंड सासर माने थाली होता है थाली या तस्तरी। तो मौसी पाली ने दर्द निवारक जो दवा की शीशी है उसे देखा, चम्मच देखा और वहाँ पे एक प्लेट था। She guessed the truth और उन्होंने सच्चाई का अनुमान लगा लिया। Tom expected his aunt to be angry Tom को उम्मीद था या आशा था कि मौसी इस पर गुस्सा होगी। To his surprised she was not only thoughtfully वह आश्चर्य था कि आश्चर्यचकित थी और वह गंभीर मुद्रा में केवल सोच रही थी। It is not a medicine for it it is not a medicine for cats यह बिल्लियों के लिए दवा नहीं है। शी सेड उन्होंने कहा हाँ Perhaps it's not a good medicine for boys पर शायद यह लड़कों के लिए भी uh, अच्छी दवा नहीं है। You needn't take You need need not take any more of it. और तुम्हें अब इसे और भी अधिक, यानी उस दवा के बारे में मौसी कह रही है कि अब तुम्हें इसे और ज़्यादा लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। Tom. This was good news for Tom. और यह Tom के लिए बहुत ही अच्छा समाचार था। He began to feel better. और वह धीरे धीरे अच्छा महसूस करने लगा या धीरे और वो धीरे धीरे ठीक होने लगा। इस तरह से हमारा Tom Sawyer पूरा ख़त्म होता है। अगर आप लोगों को कहीं भी कुछ भी डाउट है, कोई सवाल है, प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को दूसरों को शेयर करिए। Thank you for watching. Please please share this video.